आजादी के पचहत्तर साल बाद भी सीहोर जिले में नसरुल्लागंज ब्लॉक के ग्राम पंचायत छापरी से दो किलोमीटर से दूर क्षेत्र गादलिया में पथरीला रास्ता होने के कारण ग्रामीणों को आवागमन में भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यहां का रास्ता इतना खराब है कि आए दिन निकलने वाले लोग पैदल और मोटरसाइकिल से गिरते पड़ते रहते हैं। वहीं रोड कच्चा होने के कारण पढ़ने जाने वाले छात्रों को स्कूल जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो वहीं ग्रामीण बस्ती के लोग सभी तरह की मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं। ग्रामीणों का कहना है कि कई बार पी डब्ल्यू डी विभाग के अधिकारियों ने सर्वे तो करवाया, लेकिन अभी तक सड़क बनने का कोई काम नहीं हुआ, जिसका खामियाजा हम गरीब आदिवासी लोग भुगत रहे हैं। वहीं कुछ ग्रामीणों का ये भी कहना है कि ग्राम पंचायत द्वारा रास्ते में मुर्म कोपरा डालने की अपेक्षा नदी से बजरी और पत्थर डाल दिए जाते हैं, जिससे चलते राहगीर का पत्थरों पर से गुजरना मुश्किल हो जाता है। यहां तक वाहन भी निकालना मुश्किल पड़ जाता है। हालांकि ग्रामीणों ने कई बार समस्याओं का समाधान मांगा, लेकिन जिम्मेदार अधिकारी अपने में मस्त मगन होकर इस ओर ध्यान देना नहीं चाह रहे हैं।
मामला ये ये आप जो रोड देख रहे हो ये छापरी से गादलिया जोड़ते हुए बगली खड़ा को जोड़ता है और ये रोड पीछे पाँच सालों से इसी स्थिति में है, जबकि ये प्रधानमंत्री रोड सड़क योजना में आ चुका है, जिसको ठेकेदार द्वारा गादलिया से बगली खेड़ा तो जोड़ दिया गया है। ये टुकड़ा जो है लगभग दो किलोमीटर का रह गया है, उसको छोड़ दिया गया है।
पहले से ही मामला है वो तो, जब से ही मतलब आने जाने का छोरे से भी दिक्कत पड़ती है और मतलब बहुत साल से बन नहीं रहा है, मतलब अभी से नहीं, बहुत साल से है।
आप यहाँ के उप सरपंच हो, आपने थोड़ी कोशिश की?
हाँ हाँ की सर, आवेदन ले गए हम पहले मतलब ये गर्मी में, और वो आवेदन लगा क्या है, फिर भी मतलब अभी तक कोई कुछ नहीं हुआ अभी तक।
मामला जो है वो आपके माध्यम से मेरे संज्ञान में आया है और अगर आप जैसा बता रहे हैं, अगर ऐसा है तो इसकी जांच करा के जो भी नियमानुसार कार्रवाई होगी वो कार्रवाई की जाएगी।